अब आएगा framework is ready to use अब इस जैसे ही message आ गया आपकी finally तरीके से device आपकी install हो गई है अब आप इसको चाए APS में यूज़ करो चाए pencard में यूज़ करो otherwise किसी भी काम को लेके आप mantra device all-in-one function पर आप काम कर सकते हैं तो hello guys welcome to my channel Rocktech Prince Prince हमारे इंडिया में सबसे यादा दो ही कंपनियों की fingerprint device यूज़ होती है किसी भी काम में चाए banking sector में ले लो चाए pencard sector में ले लो चाए otherwise कोई भी ऐसा काम जो fingerprint से होता हो वहाँ पे दो ही कंपनियों की device सबसे यादा यूज़ होती है एक है mantra और एक है morpho इस दो कंपनियों की device सबसे यादा इंडिया में हमारे हैं यूज़ होती है तो आज की वीडियो में बताने वाले हैं आपको कि mantra device 2024 में हम कैसे install करें और वहाँ से mantra device install करने के बाद यहाँ पे आप APSV यूज़ कर सकते हो एनेज़ जन से pen card जब बनता है EKYC के दोवारा उसको भी use कर सकते हो otherwise कोई भी ऐसा काम जो fingerprint से होता होगा mantra device की एक ही setting से आप all-in-one सारे work कर सकते हो तो वीडियो complete देखना वीडियो काफी interesting knowledgeable है तो वीडियो जरूर complete देखना क्योंकि यहाँ पे मैं एक बार ब्रह्मास्त्र आपको बता के जाऊँगा और मैं चैलेंज भी करता हूँ अगर मेरी वीडियो आपने complete देख ली कि जैसे जैसे मैं step by step follow करूँगा वैसे वैसे आपको भी करना है mantra device आपकी 101% यहाँ पे computer में आपके work करेगी तो बहुत कम लोग उसको buy कर रहे हैं अभी L0 जो पुराना model था वो work कर रहा है अभी भी कोई दिक्कत नहीं है तो मेरे पास पुराना version है और मेरे laptop में अभी ये mantra device installation नहीं है अगर मैं अपने computer में यहाँ लगा दूँ तो यहाँ पे कोई भी activity नहीं दिखाएगा जबकि अगर हमारा mantra install होता है तो यहाँ पे message दे देता है कि device access तो यहाँ पे भी कोई message भी नहीं देख रहे हैंगो आप मेरी display पे कोई message यहाँ पे नहीं है तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा कि यहाँ पे मैं driver install करूँगा क्योंकि driver install करने का तरीका चेंज हो गया 2023 में कुछ और था और यहाँ पे कुछ और है तो आपको आ जाएना सीधा Google पर मैं computer screen पर आ गया हूँ और यहाँ पे मैंने Google open किया हुआ है यहाँ पे आपको डालना है mantra RD service तो यहाँ पे जैसे आप RD service डालेंगे तो first option पर ही आपको एक option मिलेगा यहाँ पे mantra soft tech India private limited और एक URL होगा mantra tech.com पहले यहाँ पे अलग changes आता था बड़ आप कुछ यहाँ पे बदल चुका है तो आपको सीधा यहाँ पे मंत्रा डाउनलोड वाले options पे किलिक करना है यह notification माँगेगा उसके बाद आपको यहाँ पे दिख जाएंगे product और यहाँ आप देसकते हैं mantra MFS 100 जो पुराना वर्जन है जिसको L0 वर्जन के नाम से जाना जाता है एक है यहाँ पे सीरीज जो 100 MIS 100 वर्जन 2 में है और एक है mantra MFS 110L1 यह नया वाला latest वर्जन आया है तो इसमें सा आपको कौन सा ड्राइवर इंस्टोल करना है उस पे आप किलिक करेंगे मुझे करना है पुराने वाले वर्जन पे इस्टोल तो मैं mantra MFS 100 पे मैं किलिक करूँगा तो जैसे मैं किलिक करता हूँ तो आपको यह options मिलेंगे document, driver, rd service और rd sd के developer पहले हमें यहाँ पे तीन software डाउनलोड करने पड़ते थे driver और rd service और एक client service तो यहाँ पे आप जो एक client service को remove कर दिया गया है मंत्रा की तरब से अब हमें यहाँ पे ओनली दो driver इस्टोल करने है एक है हमारा यहाँ पे driver तो मैं driver पे किलिक करूँगा तो यहाँ पे mfs 100 का ही driver मिलेगा और इसको मैं download कर लूँगा तो download करने पर यह iam rover का आ रहा इसको आप कर लेना submit है submit करने के बाद यह मेरा downloading पर आ गया है देख सकते हैं आप यहाँ पर download हो चुका है उसके बाद आप करूँगा मैं RD service तो RD service मैं किलिक करूँगा तो यहाँ पर options मिलेंगे एक मिलेगा window RD service और एक मिलेगा आपको android service तो मेरे को तो computer इस्टोल करना है तो window RD service पर मैं किलिक करूँगा और इसको download कर लूँगा तो यहाँ पर iam rover कर देंगे submit कर देंगे तो यह मेरा जो है दोनों software मेरे यहाँ पर download हो चुके आप देख सकते हैं और इसको मैं open करूँ तो दोनों software मेरे यहाँ पर download हो चुके हैं और मैं इसको last extra last version तो यहाँ देख सकते हैं MFS RD service भी और MFS driver भी है मेरा यहाँ पर download हो चुका पहले जब मेरी last video आप देखेंगे तो वहाँ पर तीन driver इस्टोल होते थे RD device और RD service दोनों था और एक client service भी हम यहाँ पर इस्टोल करते थे बट वह चीज यहाँ से आप रिमूब कर दी गई है अब दो ही software आपको इस्टोल करने है तो वन वाई बन करके मैं इस्टोल करूंगा उससे पहले आपको अपनी मंत्रा कर लेता हूं किलिक किया और यहाँ पर यस करने के बाद सीधा ही इस्टोलेशन करने लगेगा इतना इस्टोलेशन हो रहा हूं मैं आपको इतबाब बता दू अगर आपके पास पहले से मंत्र डिवाइस इस्टोल है तो उसको आप पहले रिमूब कर दें हो सकता आपने कैस सी कियर वो वर्क ना की तो उसको पहले रिमूब कर दे कंट्रोल पैनल से जाके और तब जाके द्वारा ड्राइवर इस्टोल करें तो यह मेरा पहला वाला स्टेप फिनिस होगे इसको फिनिस कर दिया देन उसके बाद आप दूसरा स्टेप आया दूसरे को भी मैं run as minister कर देत देख रहो यहां पर यह अगर आपकी डिवाइस सही है उसमें ड्राइवर मतलब सर्विस स्पैक रडी सर्विस एवेलेवल है तो जैसे आप दोनों ड्रेवर इस्टोल करने के आपको एक पॉप अप आ जाएगा उसमें आपकी डिवाइस की ओल इंफोर्मिशन आ जाएगी और इसको इस्टोलिशन तो हमारा होई गया अब यहां पर एक ओप्सन मिलेगा स्टार्ट कैप्चर का इसको टेस्ट करने के लिए कि बास्ता में यह वर्क करेगी या नहीं करेगी तो मैं इसको स्टार्ट कैप्चर पर मैं किलिक करूंगा तो जैसे मैंने स्टार्ट कैप् और इसको फिर exit कर देंगे, exit करने के वाद सीधा finish कर देंगे, तो हमारे driver तो install हो गए, अब उसको हमें फूस settings करने ही पड़ती है, जिसकी वज़े से हम सेटिंग नहीं कर पाते हैं, नहीं पता होता, और जिसकी वज़े से हमारा all-in-one portal पे हमारी mantra device वर्क नहीं करती है, तो अ c drive होती है, उसमें मैं जाओंगा, वहाँ पे जाओंगा मैं program file में, program file में आपको एक option मिलेगा mantra का, mantra वाले option पे मैंने click किया, और एक मिलेगा यहाँ पे rd service का, तो मैं rd service पे click करूँगा, rd service पे click करने के बाद उसको भी open करूँगा, mfa sun rate को इसको open किया, और यहाँ पे ज जो all select करने के लिए आता है, shortcut की है, control के साथ आप यह दवा देंगे, तो यह पूरी file एक साथ select हो जाएंगी, जब आपकी यह पूरी file एक साथ select हो जाएंगी, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जब देख रहे हैंगा है, यहाँ पे यह step by follow करते करते आता है, कि आप पहले this PC गए, फिर OS में गए, फिर program file में गए, फिर mantra, फिर RD services, MFS 100 में गए, तो यहाँ पे क्या करना है आपको, अपने mouse को MFS, यह select तो ही आपका पूरी file select है, आपको अपने mouse जो MFS 100 है, इसके आगे आपको बस टिक कर देना है, तो जैसे आप टिक कर देंगे, तो यह step by step आप द button दबाएं, और सीधा copy कर लें, या फिर आप control C, keyword से control C, एक command है, जो copy का काम करती है, वो भी आप कर सकते हो, तो मैंने यहाँ पे copy कर लिया, आप इसको minimize में कर लेता हूँ, अपने folder को, और मैं जाता हूँ सीधा अपने system के control panel में, तो यहाँ पे मैंने control panel को click किया, और इसको आप लिखेंगे, तो यहाँ पे आता है, edit environment visible for your account, यह option मिलेगा आपको, edit environment visible for your account, इसको आपको click करना है, जैसे आप इसको click करेंगे, तो एक file open होगी, और यहाँ पे path करके, जो एक window file बनी होई है, अब यहाँ पे आपको कुछ भी यहाँ पे होगा, इसको हमें delete करना है, only path पाले को path करके जो path है, उसको हमें delete कर देना है, इसको हमने delete कर दिया, delete हो गया, अब हमें यहाँ पे new बनानी, new file एक बनानी है, इसको हम new करेंगे, new करके variable name में हम लिखेंगे path, आप चाहे capital letter में लिख दें, चाहे small letter में लिख दें, कोई दिक्कत नहीं है, मैं capital letter में लिख क्यों कि मुझे अच्छा लगता है, और जो variable value थी, जो मैं copy किया था, उसको मैं control V से भी paste कर सकता हूँ, नहीं तो okay, mouse के right button दबा के, और यह paste वाले एक बटन मिलेगा, इसको paste कर देंगे, तो जो आप देख सकते, seek program file, mantra ID service, mf centrate, यह एक जिगा merge होगी थी, वो file यहाँ पे copy कि क्या, आपको फिर यहाँ पे भी okay करना है, यह मैं window 11 में बता रहा हूँ, window 10, window 11 में, दोनों में same process है, और window 7 में भी same process है, और 10 में भी 11 में भी same process है, मंतरा का same process है, उसमें कोई भी अंतर नहीं है, work यही करना है, जब edit वाला option हमारा काम कर गया, फिर उसके बाद हम फिर उ पे क्लिक करेंगे, change the time zone पे जब क्लिक करेंगे तो एक pop up आएगा, यहाँ पे एक internet time, उससे पहले आपको यहाँ पे चेक करना है, कि जो हमारा time zone है, वो हमारा Kolkata, Chennai, Mumbai, New Delhi वाला है या नहीं है, उसको पहले चेक कर लेंगे, अगर यहाँ पे आपका time गड़वड़ा रहा ह साड़े पांच घंटे प्लस में है, और Kolkata, Chennai, Delhi वाला है, तो आपको क्या करना है, पहले यहाँ से अपना time change कर लेंगे, change time zone पे आप क्लिक करेंगे, और यहाँ से उठाएंगे Kolkata, Mumbai वाला, तो यहाँ से आप उठा लेंगे और उसको select करके OK कर देंगे, मेरा तो already सही है, Mumbai नियो देली वाला है, उसके बाद आपको जाना है internet time पे, यहाँ ओपर option एक internet time का, इस पर आपको click करना है, और internet time पे जैसे click करेंगे, तो change settings का एक option नीचे मिलेगा, इसको आपको click करना है, तो जैसे आपने इसको click है, तो यहाँ पर server मिलेगा time.window.com, इसको ऐसे ही रहने देना है, इसमें आपको नीचे option भी मिलेगा, पर आपको window वाले.com पे ही रहने देना है, मेरा already वहाँ पे था, time.window.com पे, और एक update नौ का option मिल रहा है, इसको मैं update कर देता हूँ, तो अभी देखो मैंने update किया, तो कुछ error आगया, an error concept getting, जो भी था, सारी चीज़ आगया, फिर से मेरे को दौरा update करना है, तो जैसे मैंने update किया, तो अब आगया, दक्लोग बाग successfully, जब तक आपको successfully का message ना है, तब तक आपको update करते रहना है, एक दो बार सुरू में दिक्कत कर सकता है, जैसे मेरे साथ अभी हुआ, फिर मैंने दौरा again, update now किया, तो update now जैसे मैंने तो मेरा सक्सेश्फिल यहां पर हो गया, अब इसको मैं okay कर देता हूँ, अब इसको भी मैं okay कर देता हूँ, मेरी settings हो गई, आप अपने इस control panel के पेज को भी cut कर दूँ, अब जो मैंने मंत्रा लगाई थी, घी कि आप इसको मैं एक बार अपने PC से रिमूब करता हूँ, मैंने अपने PC से रिमोग कर दिया जैसे रिमोग किया आप देख रहे हो पॉप अप आने लगा क्योंकि driver आप मेरे computer में install हो चुका है तो device removed वाला option यहाँ पर आपको दिग गया है अब यहाँ पर मैं फिर से remove करके जब हटा तो फिर मैं द्वारा लगा हूँ आपने system में और जैसे मैंने यहाँ पर लगाया तो यह pop up देगा device attached और यह पूरी setting rating चेक करेगा जो भी हमने यहाँ पर पूरा ताम जहाँ जो भी हमने खोला था वो सब चेक कर लेगा और यहाँ पर successful का message आ चुका आप देख सकते हो फिर से एक बार remove करता हूँ और आपको यह finally ready to use करने का message देदेगा device removed फिर से में लगा दे रहा हूँ क्योंकि इन्हें सब चीज़े चेक कर ली है जहाँ जहाँ मैं setting इस सब हो गई successful का message भी आ गया था अब final अब 12 से एक बार मैंने लगाया और यहाँ पर आ जाएगा device attached और एक message भी आएगा क्योंकि check तो इन्हें पहले कर लिया अब आएगा framework is ready to use अब इस जैसे ही message आ गया आपकी final तरीके से device आपकी install हो गई है अब आप इसको चाए APS में यूज करो चाहे pen card में यूज करो अगर्वाइस किसी भी काम को लेके आप mantra device only one function पर आप काम कर सकते हैं अगर इस वीडियो को देखके अभी भी आपका अगर device install नहीं होता है तो भाई चैनल unsubscribe कर देना क्योंकि मैं इस वीडियो से challenge करता हो अगर इस वीडियो को देख लिया और यह सारे step follow आपने कर लिए तो 101% आपकी device वर्क करेगी तो आई होप आपको यह वीडियो काफी पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लेकिस वीडियो को लाइक करना और अभी भी आपके मन में कोई doubt चल रहा हो कोशन चल रहा हो तो comment box खला हो है वहाँ पर मुझे comment कर देना और mantra तो आपको मैंने सिखाई दिया अगर Morpho की भी setting आपको सीखनी है कि कैसे मैं Morpho को use करना है कैसे हमें अपनी computer में install करना है तो मुझे comments जाद से जादा comment करो अगर जाद से जादा comment आए तो मैं Morpho की डिवाइस भी आपको 101% ब्रह्मास्तर में बता के जाऊँगा ये मेरा challenge है तो चलिए दोस्तो फेमलता को ऐसा unique वीडियो लेकर तब तक के लिए जैहिन बंदे मातरम